दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन के dialler में दोस्तों app hide kaise kar सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, आप यदि app hide करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको आपके मोबाइल की सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद में दोस्तों इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। नीचे आप देखेंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखता है दोस्तों प्राइवेसी का, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक किया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको hide apps का ऑप्शन दिखेगा, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब दोस्तों जब आप पहली बार यहाँ पे hide apps पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक पासवर्ड डालने के लिए बोलेगा, एंटर प्राइवेसी पासवर्ड, तो वो आप डाल दीजिएगा और वापस से रिकन्फर्म करने के लिए आपको सेम पासवर्ड वापस डालना होगा। बस ये काम आपको करना है। तो मैंने ऑलरेडी डाल रखा है, तो अब मैं यहाँ पे जो मैंने पासवर्ड डाला था वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों दोस्तों मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है। अब आप यहाँ पे देखेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। अब यहाँ पे क्या करना है, आप देखेंगे यहाँ पे नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखते हैं, तो यहाँ से आप app hide कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ये वाला ए आई फोटो एनहेंसर ये app hide कर देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे ऑल और हिडन, तो हिडन पे क्लिक करूँगा तो मैंने दो ऐप यहाँ पे हाइड कर रखे हैं, देख सकते हैं। तो ये आप हाइड कर लीजिएगा। अब नीचे आप देखेंगे दोस्तों और भी ऐप मैं हाइड करके दिखा देता हूँ। जैसे कि ये है बी लव नेटवर्क, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ये हाइड हो गया है। अब हाइड हो गया दोस्तों। अब लेकिन हम इसको dialler में देखना चाहते हैं, फ़ोन के dialler में जो हमारे हाइड ऐप है उनको हम देखना चाहते हैं। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे ये dialler होता है ना दोस्तों, इस पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक किया तो इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे कोड डालेंगे और कोड डालने के बाद यहाँ पे हमारे जो ऐप होते हैं हाइड ऐप, हाइडिंग ऐप जो हमने हाइड कर रखे हैं वो हमको दिखते हैं। तो यहाँ पे क्या करना होगा, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जैसे कि मैं वापस यहाँ पे जाता हूँ, हाइड ऐप्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो मेरे पासवर्ड है वो मैं यहाँ पे टैप कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देखेंगे अब आपको एक पासकोड क्रिएट करना होगा दोस्तों dialler में देखने के लिए। तो यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक किया, यहाँ पे लिखा हुआ है चेंज एस एस कोड, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको एक कोड डालना है। अब कोड क्या होगा यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, आप यहाँ से एक से सोलह डिजिट तक कोड डाल सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल हैज डालना है आपको, तो मैं यहाँ पे हैज डाल दिया। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे कोड डाल दीजिएगा जो भी आप डालना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे कोड डाल देता हूँ जो दोस्तों जो भी है, जैसे कि वन टू थ्री फोर मैंने ये कोड डाल दिया और यहाँ पे वापस से हैज क्लिक कर दूंगा। आप यहाँ पे सिक्सटीन डिजिट तक यहाँ पर कोड डाल सकते हैं और यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये सेट हो चुका है। अब नीचे डन पे क्लिक कर दीजिएगा, डन पे हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों जो मैंने app hide कर रखे वो दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये हाइड कर रखे तीन ऐप। अब यहाँ पे अब मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। अब यहाँ पे हटाने के बाद मैं dialler में जाता हूँ, dialler में गया। अब यहाँ पे दोस्तों आपको वो कोड यहाँ पे टाइप करना है, तो मैं नीचे यहाँ पे कोड डालता हूँ हैज वन टू थ्री फोर और वापस से हैज पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे आप देखिए जो है ऐप मैंने यहाँ पे हाइड कर रखे थे दोस्तों वो यहाँ पे दिखाई देते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप अपने मोबाइल के फ़ोन के dialler में app hide कर सकते हैं दोस्तों और उनको यूज कर सकते हैं, किसी को पता भी नहीं चलेगा आपने ऐप को कहाँ हाइड कर रखा है। सिंपल सा dialler में जाकर के आप वहाँ पे देख सकते हैं बहुत आसानी से। तो वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में आप ऐप लिख दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए।